दोस्तों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है Macaulay's minute. Macaulay's minute on Indian education 1835। दोस्तों, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में जानना चाहिए हर इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट को। ये मैकॉलेज मिनट क्या था? ये एक एक्ट था 1835 का, इंडियन एजुकेशन एक्ट। जिस वक्त हम ब्रिटिशर्स के गुलाम थे उस वक्त एक इंडियन एजुकेशन एक्ट आया था 1835 में, और उस एक्ट ने इंडिया की एजुकेशन का रुख बदल दिया पूरी तरह से। ऐसा माना जाता है ये मैकॉलेज मिनट ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट था जिसने इंडिया में इंग्लिश को इंट्रोड्यूस किया। किस तरह से, मैं इसकी पूरी स्टोरी समझाऊंगा कैसे। पहले हमें कहानी थोड़ा और पीछे लेके जानी पड़ेगी। साल 1813 में, 1813 में जब एक चार्टर एक्ट आया तो उस एक्ट में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बोला कि हम लोग एक लाख रुपए स्पेंड करेंगे इंडिया में एजुकेशन पर। उस एक्ट के अंदर चार्टर एक्ट 1813 का था जो उस एक्ट में। लेकिन दोस्तों, बोलना एक अलग बात होती है और एक्शन लेना एक अलग बात होती है। वैसे ही ये बात भी बोल दी गई, लेकिन कई सालों तक कोई भी एक्शन नहीं लिया गया, क्योंकि कुछ भी क्लियर नहीं था कि कैसे स्पेंड किया जाएगा, कहां स्पेंड किया जाएगा, किस यूनिवर्सिटी को दिया जाएगा, कौन पैसा खर्च करेगा, कैसे पैसा खर्च करेगा, कोई बात नहीं की गई। बस इतना कहा गया कि एक लाख रुपए खर्च करेंगे इंडियन एजुकेशन पर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो कि एजुकेशन किस लैंग्वेज में पढ़ाई जाएगी, हिंदी में या इंग्लिश में। तो भारत के लोगों को जब ये चीज पता चली तो भारत में दो गुट बन गए, दो गुट बन गए, दो ग्रुप्स बन गए। अब एक ग्रुप तो चाहता था कि एजुकेशन का मीडियम इंग्लिश हो, यानी सारी एजुकेशन हमें इंग्लिश में मिलनी चाहिए। और एक ग्रुप ऐसा था जो चाहता था कि हमारी संस्कृत और प्रशियन लैंग्वेज जो है उसी में ही हमें एजुकेशन मिलनी चाहिए। जो लोग प्रशियन और संस्कृत को सपोर्ट कर रहे थे ना, उनको ओरिएंटलिस्ट बोला गया दोस्तों, नोट कर लेना। और जो लोग इंग्लिश को सपोर्ट कर रहे थे उनको एंग्लिसिस्ट बोला गया। इन दोनों ग्रुप्स के बीच में बड़ी लंबी लड़ाई चलती रही, सालों तक लड़ाई चलती रही, 10 साल 20 साल तक लड़ाई चलती रही। और दोस्तों फिर इस लड़ाई को खत्म किया मैकॉलेज मिनट ने, यानी कि अब इस लड़ाई का अंत होने वाला था। एक मकॉले नाम का एक आदमी आया। एक चीज नोट कर लो, राजा राम मोहन राय भी इस ग्रुप को सपोर्ट कर रहे थे, एंग्लिसिस्ट को, यानी कि राजा राम मोहन राय भी चाहते थे कि इंडिया में एजुकेशन होनी चाहिए इंग्लिश लैंग्वेज में। अब मकॉले आता है 10 जून 1834 को इंडिया में, और ये क्या बन के आए थे इंडिया में? गवर्नर जनरल एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर बन के आए, गवर्नर जनरल एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर बन के आए इंडिया में। और उस वक्त इस आदमी को पब्लिक इंस्ट्रक्शन कमेटी का प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया। इसको बुलवाया था उस वक्त के गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक ने। विलियम बेंटिक उस टाइम पे गवर्नर जनरल थे, उन्होंने बुलवाया था, कहा था कि यहाँ पर ओरिएंटलिस्ट और एंग्लिसिस्ट के बीच में बहुत घमासान संघर्ष चल रहा है तो आके संभालो। अब लॉर्ड मकॉले आते हैं और आके लिखते हैं अपना मकॉलिज मिनट। सबसे पहले तो ये समझो कि इनको काम क्या दिया गया था। इनको ये काम दिया गया था कि आओ और आके लिटरेचर शब्द जो है ना, इसकी व्याख्या करो। फिर इसके बाद में भारतीय विद्वान और बाहर के विद्वान, उनके बारे में बताओ। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो एक लाख रुपए मिलने वाले हैं ना, उसका खर्चा कैसे किया जाएगा, ये बताओ। भाई मेन मुद्दा तो यही था ना, लड़ाई किसके पीछे थी? कि लैंग्वेज कौन सी होनी चाहिए, प्रशियन संस्कृत होनी चाहिए या फिर इंग्लिश होनी चाहिए? पहले तो वो बताओ कि कौन सा लिटरेचर बेस्ट है, फिर विद्वानों के बारे में बताओ, उसके बाद में ये बताओ कि पैसा कहाँ खर्च करना चाहिए। मकौली ने काम किया इस पूरे मिनट पर और 2 फरवरी 1835 को ये मिनट सबमिट किया, जो इन्होंने मिनट लिखा था, ये सबमिट किया उस वक्त की काउंसिल को और लॉर्ड बेंटिंक ने इसको एक्सेप्ट कर लिया, अप्रूव कर दिया। और इसके बाद 7 मार्च 1835 को एक रेजोल्यूशन पास होता है, जिसके बाद इंडिया में इंग्लिश एजुकेशन स्टैब्लिश होती है। अब दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंटली मकॉले ने ऐसा क्या लिखा था अपने लेटर के अंदर, अपने उस पत्र के अंदर जो उसने सबमिट किया, मकॉलेज मिनट बोला जाता है जिसको, उसमें उन्होंने ये लिखा, सबसे पहला काम क्या था उसका, लिटरेचर के बारे में बताओ कि लिटरेचर क्या है और कहां का बेस्ट है। तो उसने लिखा लिटरेचर तो इंग्लिश ही बेस्ट है, यानी वो ऐसा बोलता था कि लिटरेचर का मतलब ही इंग्लिश है। भाई सारा कुछ इंग्लिश लिटरेचर ही तो है। वो कहता है कि मैं पढ़ा लिखा इंडियन सिर्फ उसी इंसान को मानूंगा जिसके पास में वेस्टर्न नॉलेज होगी, वेस्टर्न साइंसेस के बारे में, वेस्टर्न लिटरेचर के बारे में नॉलेज होगी, उसी को मैं पढ़ा लिखा मानूंगा, बाकी सब मेरी नज़र में पढ़े लिखे ही नहीं है, क्योंकि लिटरेचर का मतलब इंग्लिश लिटरेचर। एक बात जिस पर आपको शायद थोड़ा सा गुस्सा आ सकता है दोस्तों, इसने क्या बोला था कि इंडिया का पूरा लिटरेचर, इंडियन यानी कि प्रशियन और संस्कृत लिटरेचर, पता है किसके बराबर है? हमारे पश्चिम में एक लाइब्रेरी की एक अलमारी में जितनी किताबें भरी हुई होंगी ना, उसके बराबर है प्रशियन और संस्कृत लिटरेचर। सिर्फ इंडिया ही नहीं, अरेबिया का लिटरेचर भी। यानी एक तरीके से इसने मजाक बनाया। और उसने ये बोला कि क्या हम एक ऐसा साहित्य पढ़ा सकते हैं लोगों को जिसके अंदर कोई नॉलेज नहीं है, जिसके अंदर कोई काम की बात नहीं है। और इसने कहा कि राजा राम मोहन राय का एक पॉइंट वैलिड है कि संस्कृत बहुत ही टफ लैंग्वेज है, इसको ज़्यादा लोग नहीं समझ सकते, ये बहुत ही रिजिड लैंग्वेज है।
उसने ऐसा कहा कि एक इंडियन इंसान तो स्कॉलर तभी हो सकता है जब वो जॉन लॉक को पढ़े, जॉन लॉक की फिलोसफी को पढ़े, जॉन मिल्टन की पोएट्री को पढ़े, तब जाकर के वो एक पढ़ा लिखा इंसान हो सकता है। अब दोस्तों एक चीज का ध्यान देना, इसने एक बड़ी कमाल की थ्योरी दी थी। कमाल की मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसको समझने के लिए हम अच्छा समझ सकते हैं, वैसे तो अच्छी थ्योरी नहीं थी, हमारे इंडिया के लिए तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। इसने एक डाउनवर्ड फिल्टरेशन थ्योरी दी थी जिसके अंदर ये ऐसा मानता था कि अगर हम पूरी जनता को एक साथ इंग्लिश में एजुकेट करने की कोशिश करेंगे तो नहीं हो सकता, एक छोटे हिस्से को हमें एजुकेट करना पड़ेगा, यानी कि इंडिया की एलिट क्लास को हम अगर इंग्लिश में एजुकेट करेंगे तो पूरा इंडिया इंग्लिश में एजुकेट होने को बाध्य हो जाएगा। डाउनवर्ड फिल्टरेशन थ्योरी। अब ऐसा ही, ऐसा ही आज हो रहा है, आप देख लो। उसने सिर्फ और सिर्फ एलिट क्लास को इंग्लिश में एजुकेट किया, जो उनके जाने के बाद में भी आज इंग्लिश पढ़ने के लिए लोग बाध्य हो गए हैं। उसने एक ऐसी बात कही जो थोड़ी चुभ सकती है, कहता है कि एक ऐसा इंसान तैयार करेंगे ऐसे लोगों के थ्रू जो ब्लड में तो इंडियन होगा लेकिन टेस्ट में, सोच में अंग्रेज। और गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, संस्कृत और प्रशियन में जो बुक्स छपती है सबको बंद करवा देना चाहिए, यानी ऐसी ओरिएंटलिस्ट बुक्स को अभी के अभी बंद करवा देना चाहिए और सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश का प्रचार करना चाहिए। अब इतना ज्यादा बायस्ड कोई कैसे हो सकता है भाई? अब ये चीज उसने बोली तो गलत थी, लेकिन फिर भी ब्रिटिश गवर्नमेंट इसको कैसे पास करती है? यहां पे मकॉले ने क्या किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट के फेवर में कुछ पॉइंट लिखे। उसने कहा कि आपको ऐसा करने से क्या मिलेगी, एक चीप लेबर मिल जाएगी जो आपके लिए सस्ते में काम करेगी, आपका बर्डन कम हो जाएगा, सस्ते क्लर्क मिल जाएंगे आपको, चीप क्लर्क मिल जाएंगे काम करने के लिए, अपने कामों के लिए छोटी-छोटी जॉब्स के लिए आप कर सकते हो, उनको रख सकते हो, आपका बर्डन कम हो जाएगा। आप देखो खुद इंडियंस भी इस लैंग्वेज को, इंग्लिश लैंग्वेज को सीखना चाहते हैं, उनके मन में भी है कि हम भी इंग्लिश लैंग्वेज को सीखें, तो इतनी कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी इंग्लिश को इंप्लीमेंट करने के लिए। आप देख लो भारत के बहुत सारे रिच क्लास लोग, या फिर आप राजा राम मोहन राय का एग्जाम्पल ले लो, ऐसे लोग जो हैं वो अभी भी इंग्लिश का यूज़ करते हैं हमसे कम्युनिकेट करने के लिए। ये व्यापार के लिए भाषा बन सकती है, हमारे व्यापार के लिए। दोस्तों ये वो पॉइंट्स थे जो ब्रिटिशर्स को सही लगे, अपने फेवर में लगे, इसलिए उन्होंने मार्च में इसको इंप्लीमेंट कर दिया। इस मैकॉलेज मिनट ने इंडियन एजुकेशन में इंग्लिश में नींव का काम किया। कुल मिला के आपको मैकॉलेज मिनट समझ में आया होगा दोस्तों। अभी तक बहुत कंफ्यूजन थी इस टॉपिक को लेकर, मैंने जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से इसको क्लियर करने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आई होगी वीडियो। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।